फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं veg Manchurian. इसको शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ Anita Bansal और veg Manchurian की बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ हम बताएँगे और शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ली है ये कुछ बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और थोड़ी सी हरी प्याज बारीक कटी हुई, थोड़ी सी प्याज बारीक कटी हुई और करीब आठ से दस कली लहसुन की काफ़ी बारीक कटी हुई। क्योंकि veg Manchurian बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने लिया है गोभी, करीब 250 ग्राम के करीब ये गोभी है। इसको अच्छे से मैंने गर्म पानी में नमक डाल के अच्छे से इसको भिगो के वॉश कर लिया है, जिससे कि इसमें जो भी कुछ हो इंजेक्ट्स वगैरह वो साफ़ हो जाए। फिर इसको मैंने एक बारीक ग्रेटर में कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें डालते हैं कुछ मसाले। इसमें डाला मैंने नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद डाली एक चम्मच मैदा और हम, मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, जिससे कि इसकी मैदा और कॉर्नफ्लोर से इसकी बाइंडिंग अच्छी आती है। तो और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ जो बारीक काट के रखी थी, थोड़ी सी उसमें से मैंने इसको डाल दिया है इसमें। और अब थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ इसमें शिमला मिर्च जो बारीक कटी हुई थी। उसके बाद हरी प्याज बारीक कटी हुई डाल रही हूँ और उसके बाद थोड़ी सी प्याज जो बारीक कटी रखी थी मेरे पास, मैंने वो भी उसमें डाल दी। थोड़ा सा डाल रहे हैं हम इसमें टमाटो केचप। थोड़ा सा हम चाइनीज़ बना रहे हैं तो थोड़ा टमाटो केचप का टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, काफ़ी अच्छे से इसको बिल्कुल मिक्स करके अब इसके हमें छोटे छोटे बॉल बनाने हैं। Manchurian की जो बॉल होते हैं उस साइज़ के बॉल अपने छोटे या बड़े, लेकिन छोटे बॉल ही इसमें अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से करीब मैंने दबा दबा के इसमें बॉल बना लिए। बाइंडिंग अच्छे से हो जाती है क्योंकि हमने इसे मैदा और कॉर्नफ्लोर दोनों ही डाले हैं। हम सारे बॉलों को इस तरह से रेडी कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से ना सारे बॉल्स को हम रेडी कर लेंगे। मैंने ये सारे बॉल्स इसमें रेडी कर ली है और इधर इस साइड में ही मैंने दूसरी साइड में गैस पर ऑयल चढ़ा रखा था। अब मैं इसमें एक एक करके सारे बॉल्स को डाल के डीप फ्राई कर लूँगी। इसको हमें बाद में पलटना है, एकदम तुरंत नहीं पलटना है। जब ये नीचे से सिक जाएँ थोड़े से, हमें लगे कि ये थोड़े से नीचे से सिक गए हैं, लाल हो गए हैं, उसके बाद ही इनको हमें पलटना है, नहीं तो इनके टूटने का और खिलने का डर रहता है। इस तरह ऑयल को ऊपर डालते हुए इसको हम पकाएँगे और अब हम इसको फ्लिप करेंगे। देखिए ये, अब ये इस तरह से ये हमारे बॉल टूटेंगे नहीं। अब हम इनको पलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। जब तक कि ये हमारे गोल्डन ब्राउन नहीं आते और अच्छे से अंदर तक सिक नहीं जाते, हम इसको उलट पलट करते रहेंगे कुछ इस तरह से। और देखिए अब करीब करीब थोड़ा सा कलर आ गया है इस पर, इस तरह से गोल्डन ब्राउन होते जा रहे हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक भी करिए और शेयर भी करिए। बहुत अच्छे लगते हैं ये veg Manchurian बहुत इजी ट्रिक्स के साथ मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि हम खाते हैं होटल्स में तो लगता है कि काफ़ी ताम झाम है, बट ऐसा कुछ नहीं है, बहुत इजी तरीके से ये बन जाते हैं। मैंने सारे बॉल्स को इसमें निकाल लिया है। उसी पैन में मैंने थोड़ा सा एक चम्मच के करीब डाला मैंने इसमें ऑयल और उसमें डाली बारीक कटी हुई लहसुन और फिर उसके बाद डाले थोड़े से प्याज और फिर उसके बाद हम डालेंगे थोड़ी सी शिमला मिर्च। इनको अच्छे से सौते कर लेना है और थोड़ी सी हरी प्याज के साथ भी हम इनको अच्छे से सौते कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं करना है, इतना बस इतना कि क्रंच इनका बना रहे, क्योंकि जब ये क्रंची सा मुँह में आते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं टेस्ट में खाने में, इसलिए थोड़ा सा क्रंच इसमें हमें बना रहने देना है और इसको सोते कर लेंगे, जिससे कि इनका कच्चापन भी ना रहे और इनका क्रंच भी ना जा पाए। इस तरह से हमें इनको सौते कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से मैं इनको सौते कर रही हूँ, जैसे जैसे आप भी इनको थोड़ा सा ऑयल डाल के इनको सौते कर लें। कुछ इस तरह से बहुत ही अच्छे लगते हैं और कोई तामझाम नहीं है, बड़ी इजीली बन जाते हैं। हम लोग सोचते हैं कि शायद बहुत तामझाम है, veg Manchurian कैसे बनाएँ, बट ऐसा कुछ भी नहीं, बहुत इजी तरीके से ये बन जाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और फिर इसको मिक्स कर लेंगे नमक डालने के बाद। और फिर उसमें डालेंगे हम थोड़ी सी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च भी आप डाल सकती हैं। मैंने थोड़ा क्रिस्पीनेस थोड़ा सा इसको स्पाइसी बनाने के लिए मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर ही डाला है। आप कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे तो सब कलर और अच्छा आएगा। मैंने आधा चम्मच डाला इसमें सोया सॉस और करीब आधा चम्मच ही मैं इसमें डालूँगी विनेगर, वाइट विनेगर, और एक चम्मच के करीब मैंने डाला इसमें टमाटो केचप। इन सबको अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स करना है। विनेगर डालने के बाद बिल्कुल अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करना है और उसके बाद मैं इसको मिक्स करने के बाद इसमें हमें डालना है पानी। पानी मैं इसमें आधा कप डालूँगी और इनको मिक्स करने के साथ ही साथ मैंने एक साइड में एक आधा कप में मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर लिया है, घोल लिया है। उसको भी हम डालेंगे। अभी पहले स्टेप बाय स्टेप इसको बनाते हैं। इसमें अब हम डालेंगे वाटर। आधा कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है, इसको मिला लेंगे इस तरह से कुछ। देखिए कलर कितना अच्छा आया है इसका, बहुत ही अच्छा कलर आएगा। आप इस तरह से सारे स्टेप्स फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छा बनेगा। ये मैंने देखिए सलेरी बनाई है, इसमें मैंने आधा कप पानी में मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोला हुआ है और इसको धीरे धीरे करके मैं इसमें डालती जाऊंगी और मिलाती जाऊंगी, मिक्स करती जाऊंगी। देखिए बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे। इस तरह से आप डाल के इसे मिक्स करते रहिए, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। और इनको बाउल, इनको बॉयल आने तक इनको हम पकाएंगे। बॉयल आने के बाद इसमें हम डालेंगे एक एक करके सारे बॉल्स को, जो कि हमने Manchurian के बॉल्स बनाए हैं, इनको हमें डालना है और इनको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देना है। फ्रेंड बहुत ही अच्छे बने हैं, कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। देखिए आप, जो भी खाएगा, बच्चे तो क्या बड़े भी नहीं छोड़ेंगे अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनेंगे। आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने अगर बनाए हैं तो कैसे बने आपके।
इस तरह से सारे को हम मिक्स करके थोड़ी सी देर पकाने के बाद इनको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ा सा जब तक ये अच्छे से इसमें कोटिंग ना हो जाए इनकी, तब तक हम करेंगे। इनको हम राइस के साथ भी खा सकते हैं, फ्राइड राइस, नूडल्स के साथ हम इन्हें खा सकते हैं। देखिए अब हम इसको मैं बॉल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। कितने अच्छे लग रहे हैं, कितने यम्मी लग रहे हैं। देखने में इतने यम्मी तो नेचुरली खाने में तो बहुत ही टेस्टी होंगे। देखिए इस तरह से इसको और गार्निश करने के लिए थोड़ी सी ऊपर से डाल देंगे हमारी प्याज, जो कि और भी अच्छा लुक देती है इसका। आप किसी गेस्ट के लिए बनाएं, बहुत इजी बन जाएंगे। देखिए मैं एक फोक डाल के दिखा रही हूँ आपको, कितने सॉफ्ट बने हैं। देखिए मुंह में घुल जाने वाले, ऊपर से क्रंची, अंदर से बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले, बहुत टेस्टी बने हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो भी सब्सक्राइब तो बनता है, आप प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और लाइक करते रहिए और देखते रहिए मेरे आने वाले वीडियो, जो कि मैं आगे बनाती रहूँगी रेसिपी तरह तरह की। प्लीज़ कमेंट करके भी बताइएगा कि आपके बने, आपने बनाए तो आपके कैसे बने ये Manchurian. मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में। Bye bye.